हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। छायावाद के प्रमुख कवि सुमित्रानंदन पंत जी की एक प्रमुख कविता है प्रथम रश्मि। इस कविता की व्याख्या से संबंधित वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है और जिन बच्चों ने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है वे वीडियो को अवश्य देखें, क्योंकि मैंने इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इसके साथ ही मैं यह कहना चाहूँगी कि जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय-समय पर मिल सके। तो प्रश्न है क्या, भावार्थ स्पष्ट करें या मूल भाव लिखें। उत्तर क्या होगा? प्रथम रश्मि कविता सन 1919 में लिखी गई थी। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे हमेशा याद रखिएगा। और यह कविता वीणा काव्य संग्रह में संग्रहित है, इसे भी आप हमेशा याद रखें। प्रस्तुत कविता में प्रकृति के सुकुमार कवि पंत ने प्रभात बेला की प्रथम किरण के साथ प्रकृति में होने वाले स्वाभाविक बदलाव का बड़ा ही सुंदर और मनोरम चित्र प्रस्तुत किया है। कवि प्रथम रश्मि को रहस्यमय संकेतमयी दृष्टि से देख रहा है। यह जो उनकी विशेष दृष्टि है, इसका नामकरण बाबू गुलाब राय जी ने प्रकृति मूलक रहस्यवाद किया है। कवि रंगिनी अर्थात नाना रंगों वाली चिड़िया को संबोधित करके यह जिज्ञासा व्यक्त करता है कि तूने कैसे जाना कि प्रथम रश्मि के रूप में दिव्य ज्योति का आविर्भाव हो रहा है। तुमने दिव्य ज्योति के रूप में प्रथम रश्मि को कैसे पहचाना। जैसे कविता की प्रथम पंक्ति है, प्रथम रश्मि का आना रंगनी तूने कैसे पहचाना, कहाँ कहाँ ए बाल विहंगनी पाया तूने वह गाना। कवि कहते हैं कि बाल विहंगनी अर्थात बच्चा सावक कहा गया है बाल विहंगनी को। तुमने प्रथम रश्मि के आगमन के साथ ही उसके स्वागत में जो गीत गाया, यह गान गाने की प्रेरणा तुम्हारे भीतर किसने भर दी। कवि जिज्ञासा से भरकर प्रश्न कर रहा है कि तुम्हारे भीतर अलौकिक गान की प्रेरणा कैसे आई, क्योंकि सहसा प्रथम रश्मि का आगमन और विहंगनी का कूक उठना कवि के हृदय में एक रहस्य की सृष्टि करता है। प्रथम रश्मि के आने से पहले जैसे पूरा विश्व स्तब्ध था, अतः गान की अंतः प्रेरणा विहंगनी के अंदर कैसे भर गया। हाँ कहाँ ए बाल विहंगनी पाया तूने वह गाना। वह पक्षी, वह बाल विहंगनी कैसे जान जाती है कि सूर्य की पहली किरण जो है वो उसका आगमन हो चुका है या हो रहा है। उसके अंदर यह प्रेरणा कौन जगाता है? ये सारे प्रश्न कवि को बेचैन करते हैं। कवि कहते हैं कि ए विहंगनी, तुम तो स्वप्न निर्मित नीड़ यानी घोंसला में सो रही थी। अपने कोमल पंखों के बीच मुंह डालकर पंखों की उष्णता के बीच सुखद अनुभूति में प्रगाढ़ निद्रा में डूबकर तुम तो स्वप्न लोक में विचरण कर रही थी। तुम्हारा जो स्वप्न नीड़ था उसके द्वार पर पहरी के समान जुगनू घूम रहे थे और वे भी निद्रा से झूम झूम जा रहे थे। जुगनू का रह रह कर चमकना में यही व्यंजना है कि वह निद्रा में झूम रहे थे, उनकी तंद्रिल आंखें झूम झूम जा रही थी। तो कविता की पंक्ति क्या है? सोई थी तू स्वप्न नीड़ में, पंखों के सुख में छुपकर, ऊँग रहे थे घूम द्वार पर प्रहरी से जुगनू नाना। तो यहाँ पर मैंने जो आप लोगों को पढ़कर सुनाया, ये इसी चार पंक्ति का अर्थ है। कवि पंत ने प्रातःकाल होने के पूर्व के दृश्य को उपस्थित किया है। कवि यह बतलाते हैं कि नभ में विचरण करने वाले काम रूप जो इच्छा या कामना के अनुरूप रूप धारण करते हैं, ऐसे जीव अर्थात परियां, बादल, कुछ भी हो सकता है। तो ये काम रूप क्या करते हैं? शशि किरणों के सहारे मानो रज्जु का अर्थ होता है डोर, रूपी किरणों को पकड़कर धरती पर उतरते हैं और नवल कलियां, सद प्रस्फुटित कलियां जो स्नेह से झूम रही थी, उनके मुख को चूम कर उसे अपूर्व मुस्कान सिखा रहे थे। तो ये जो आसमान में विचरण करने वाले जो कामरूप नभचर हैं, ये क्या करते हैं? चांद की किरणों के सहारे धरती पर उतरते हैं और कलियों के मुख को चूम कर उन्हें खिला देते हैं, उसे खिलने में सहायक प्रतीत होते हैं, यानी उन्हें मुस्कुराना सिखाते हैं। तात्पर्य यह है कि अर्धरात्रि की समाप्ति पर नवल कलियां पुष्पित हो रही थी और उन पुष्पों पर कामरूप नभचर का स्पर्श है। कवि ने यह बतलाया है कि रात्रि के समय में आसमान में टिमटिमाते तारे दीपक के समान प्रतीत होते हैं, परंतु भोर होने से पहले ऐसा प्रतीत होता है मानो उन दीपक में तेल अब समाप्त हो गया हो, वे इस कारण बुझते बुझते से जल रहे हों। कविता की पंक्ति क्या है? स्नेहहीन तारों के दीपक। तो स्नेहहीन तारों के दीपक का अर्थ ही हुआ कि ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आसमान में जो तारे टिमटिमा रहे हैं वे एक बुझते बुझते से दीपक हों। पेड़ों के पत्ते इस तरह से स्थिर हो गए हैं कि मानो वे सांस भी नहीं ले रहे हैं। श्वास शून्य थे तरु के पात। ये जो पंक्ति है इसका ही ये अर्थ है। धरती पर हवा रुक गई हो, संसार के सभी प्राणी निद्रा में डूबकर स्वप्नलोक में विचर रहे थे। पूरे विश्व ब्रह्मांड में अंधकार का साम्राज्य फैल गया था। सभी इस प्रकार गहरी नींद में डूबे थे कि किसी को भी प्रथम रश्मि के आगमन की सूचना नहीं मिली। परंतु हे तरुवासिनी या तरु पर निवास करने वाली चिड़िया, सहसा ऐसे स्तब्ध वातावरण, अंधकार वातावरण में तेरी कूक कैसे सुनाई पड़ी? तूने प्रथम रश्मि के स्वागतार्थ जो गीत गाया, यह मेरे मन में रहस्य की सृष्टि करता है। तो इस कविता में कवि ने क्या कहा है? किसने तुझको अंतर्यामिनी बतलाया उसका आना। कवि चिड़िया को अंतर्यामिनी संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे अंतर्यामिनी, दिव्यता की अनुभूति तुम्हारे भीतर किसने जगाई? कवि को यह सारी बातें रहस्य से आवृत लगती है। तो यह है कविता का भावार्थ या मूल भाव। कविता का भावार्थ पूछा जाए या सारांश या मूल भाव, तो आप इस उत्तर को लिख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का यह विषय आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर जरूर करें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय समय पर मिल सके। आपसे पुनः एक नए वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ हैं। धन्यवाद।